नमस्कार, क्या हाल चाले, सब ठीक है, बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां अपनो और अपने इनको ग्याल लाग और सोरा स्टैंट देखो, जब भी टाइम हो, सोरा स्टैंट देखो, देशी देख, फिगर बिरेख, परहे लाग लाबिट बिल्कुल देशी अंदाज में इसमें अगले साल यानि की 24 में लोकसवा चुनाब होने हैं और ऐसे में सत्ताधारी भाजपाते लेके समुच और विपक्ष तैयारी में जुट गयो है एक कहावत कावी प्रचलित है कि दिल्ली को रस्ता यूपी ते है के कुझ रहे या को सीधो साधा मतलब गए है कि यूपी में लोकसवा की 80 सीट है और इन पर जापार्टी को कब जो होगो सरकार बनाने में वाकी रहा बिलकुल आसान है जाएगी बीते लोकसवा चुनाब में यूपी में भाजपा को परदर्शन सांदार रहे हो है मगर 2019 के लोकसवा चुनाब में भाजपा हैं 14 के मुकाबले जादा सीट है हारी या 20 सताधारी भाजपा ने यूपी में दलित वोटन तक पहुंचने के नहीं हैं मास्टर प्लन तयार कर दरसल अब भाजपा दलित वस्तिन में विशेश संपरग अभियान चलाए वेगी आपको बदा दें कि आगामी लोकसवा चुनाब को देखते हुए बसपा सुपरिमो मायावती के स्टेंड ते पहले दलित वोटन के नहीं हैं भाजपा के या कदम को महत्कून मानो जारो है यानि कि भाजपा वारे या कदम को बहुत महत्कून मानने हैं और शासी जानकारें के अमसार अभी भी यावाट को संचे है कि आगामी लोकसवा चुनाब ते पहले बसपा सुपरिमो मायावती कौन से गटबंदन के साथ जाएंगी ऐसे मायावती के स्टेंड ते पहले भा संपर का वियान के तहित भाजपा प्रदेश की दलित बस्तिन में जाकर फीड बैक जुटावेगी और केंद्र योजनान में अन्सूचित जाती को कितनों लाब मिलनों हैं मिली जानकारी के मताबिक या वियान के लईया सांसद विधायक और जन प्रतिन दिन की सूची तैय करी जा रही है वहीं केंद्र और प्रदेश सरगार के मंत्री भी दलित बस्तिन में जांगे वहीं लखनव में आरेसेस प्रमुक मोहन भागवत ने भी संग की बैठक में दलित बस्तिन पर फोकस रखने को मंत्र दियो है हां जी हां आरेसेस प्रमुक मोहन भागवत ने दलि बस तिन पर फोकस रखने को मंदर दियो है जाके बाद भाजपाने अपनी तैयारी और तेज कर दई है या वो मतलब तो आप समझी रहे होगे उन्हें बिल्कुल अच्छी तरह देगे बाद दिमाग में उनके में भर गई है बेगर बहुजन समाज के वोटन के बगर उनकी नईया पार हैने बारी नहीं है बीच महीं कफ्ती डूब जाएगी उनकी अगर उन्हें वोट नहीं मिले या लियां समाज को लगाने की समझाने की वोजाने की तरह देगे प्रियास करे जा रहे हैं लसं कैसे भी करक है फूट दैद बगिस फोट दैद हूँ लेगैं समाज इस सब चीज को समझ रो है हर चीज पर पहनी नजर है समाज की समाज या वो जवाब भी समय आने पर देगो और बखू भी देगो यह उमीद है और आप यह चीज को कैसे ले रहे हो कॉमेंट यह मादम ते जरूर बदा और वीडियो को शेयर करो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो और थोड़ी सी आगे को बढ़ाओ जरूरी है क्यों? कि जन जन तक कि वीडियो पहुंचनी चाहिए आवाज पहुंचनी चाहिए क्यों? क्योंकि जब तक आवाज नहीं पहुंचेगी तो लोगन की जनकारी कैसे बढ़ाई तो लोगन की जनकारी बढ़ानी है समाज को सचेत करनो है और नई वीडियो में बहुत जल्दी आप ते फिर रूपर उन्गे जब तक कि नहीं है देशी देख, डिगर बिड़ेख, बगर लागल बेख बिल्कुल तेशी अन्दाज बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार